अभी तक मौलवी फतवा देते थे, अब मुस्लिम नेता वोट जिहाद का नारा दे रहे हैं। फिर भी यह लोग सेकुलर और संविधान में आस्था रखने वाले ही माने जाएँगे। बस प्रधानमंत्री को ही बोलने पर पाबंदी है जब वह हिंदुओं को एकजुट होने को कहते हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सलमान खुर्शीद की भतीजी मारिया आलम खान ने मुसलमानों से वोट जिहाद की अपील की। फर्रुखाबाद में कहा, मुसलमानों के सामने मौजूदा हालात में वोट जिहाद जरूरी है। अगर हम एक नहीं हुए तो समझ लेना यहां से नामो निशान मिट जाएगा। संघी सरकार हमें मिटाने की कोशिश कर रही है। मारिया ने कहा, मुझे बहुत शर्म आई जब मैंने ये सुना कि कुछ मुसलमानों ने यहां भाजपा सांसद मुकेश राजपूत की मीटिंग कराई। मुझे लगता है समाज को उनका हुक्का पानी बंद कर देना चाहिए। मारिया फर्रुखाबाद में सपा की महिला विंग की जिला उपाध्यक्ष हैं। वह अपने चाचा सलमान खुर्शीद के साथ भी मीटिंग रैलियों में जाती हैं। मंगलवार को वह सलमान खुर्शीद के साथ फर्रुखाबाद से सपा प्रत्याशी डॉ नवल किशोर शाक्य के समर्थन में एक जनसभा में शामिल हुई। भाजपा ने यहां से मौजूदा सांसद मुकेश राजपूत को टिकट दिया है। मारिया फर्रुखाबाद में सपा की महिला विंग की जिला उपाध्यक्ष हैं। मारिया ने कहा, हम सिर्फ वोटों का जिहाद कर सकते हैं। मारिया ने कहा, इंसान को हैसियत और औकात सबसे पहले समझनी चाहिए। अभी एक नहीं हुए तो यह समझ लेना यहां से नामो निशान खत्म हो जाएगा। संघी सरकार को तुम कामयाब करने का काम करोगे, उसके मंसूबों को कामयाब करने का काम करोगे। इसलिए बहुत अक्लमंदी के साथ बिना भावुक हुए एक साथ वोटों का जिहाद करो, क्योंकि हम सिर्फ वोटों का जिहाद कर सकते हैं, इस संघी सरकार को भगाने का काम कर सकते हैं। इस बार बहुत होश से वोट दो, हम आपके लिए संघर्ष कर रहे हैं। मारिया ने कहा, आज कितने लोग सीएए और एनआरसी में जेलों में बंद हैं। सलमान खुर्शीद साहब उनके केस फ्री में लड़ रहे हैं। हम आपके लिए संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन अगर आप साथ नहीं दोगे तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं। लोग कह रहे हैं कि संविधान खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में है, लेकिन सच ये है कि आज इंसानियत खतरे में है। अब इंसानियत पर हमले हो रहे हैं। अगर आप लोग अपने मुल्क को बचाना चाहते हो, अपने मुल्क की खूबसूरती को बचाना चाहते हो, गंगा जमुनी तहजीब को बचाना चाहते हो, तो इस बार बहुत होश से वोट दो। किसी के बहकावे में मत आओ, क्योंकि हमारी अक्लमंदी ही हमारे मुल्क को बचा पाएगी।